Translate this into English. मैं एडिटर हूँ।
I am editor.
Wrong. मेरे पैसे वापस दो।
Return my money back.
Wrong. मैं उससे नहीं मिली।
I did not met her.
Wrong. मैं बीस साल की हूँ।
I'm 20 years.
Wrong. मैंने एक गलती कर दी।
I did a mistake.
Wrong. क्या आपसे भी ये गलतियां हो जाती हैं? अगर हाँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिए, क्योंकि आज सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट में आप spoken english की 20 गलतियां सुधारने वाले हैं। गाइस चलिए जल्दी से करते हैं शुरुआत। My name is Kanchan and you are watching me on English Connection. Let's begin. तो सबसे पहली और कॉमन मिस्टेक जो है वो है ये, I am teacher, I am businessman. ये दोनों ही सेंटेंसेस गलत हैं। देखिए दिक्कत कहाँ हुई? दिक्कत ये हुई कि हिंदी में हम क्या बोलते हैं, जैसे मुझे बोलना हो हिंदी में तो मैं बोलूंगी मैं अध्यापिका हूँ, तो इसे english में कैसे ट्रांसलेट किया जाता है? I am teacher. क्योंकि मैंने एक नहीं बोला इसलिए वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेट कर दिया गया। लेकिन हर एक लैंग्वेज का अपना नियम होता है, तो english का आप नियम समझ लें कि english में जब भी आप प्रोफेशन बताते हैं, चाहे अपना बताएं या फिर किसी और का प्रोफेशन बता रहे हैं, तो आपको यहाँ पर एक वर्ड यूज करना पड़ेगा और वो क्या है? A, right? So I am a teacher. Hindi में मैं अध्यापक हूँ या अध्यापिका हूँ, but I am a teacher, I am a businessman. तो क्या सिर्फ ए यूज होता है? जी नहीं, एन भी यूज होता है। अगर यहाँ पर इंजीनियर होता, राइट, तो मैं क्या बोलती? I am an engineer. So कभी भी प्रोफेशन बताएं, ए या फिर एन का यूज करना मस्ट है, याद रखिएगा। ऑल राइट, चलिए फिर क्या है? I am learn English, I am know English. ये दोनों ही सेंटेंसेस गलत हैं। ये मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में बहुत ज़्यादा दिखते हैं, इसलिए मैंने यहाँ इन्हें लिया है। लोग कहना क्या चाहते हैं कि मैं अंग्रेजी सीखती हूँ, हूँ के लिए एम लगा दिया, सीखने के लिए लर्न, और अंग्रेजी की के लिए english लिख दिया। यहाँ पर भी वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेशन हो रहा है। आपको ध्यान में क्या रखना है, अगर आप बोल रहे हो मैं कुछ करता हूँ, तो वहां पर आपको ये नहीं यूज करना, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब यूज ही नहीं करनी है, सीधे सब्जेक्ट यूज करेंगे, उसके बाद सीधे मेन वर्ब यूज कर लेंगे। सो I learn English, मैं अंग्रेजी सीखती हूँ। I know English, मुझे english आती है। ओके, क्लियर, ध्यान रखेंगे आप। फिर देखिए I did not went there, ये तो बहुत ज्यादा लोग बोलते हैं। और क्यों बोलते हैं? क्योंकि अगर बोलना हो कि मैं वहां गई तो बोलेंगे I went there, तो जब बोलना है मैं वहां नहीं गई तो बोल देते हैं I did not went there. तो दिक्कत कहाँ है कि जब आपने did use कर लिया तो आप वेंट नहीं यूज कर सकते, आपको क्या यूज करना है? I did not go there. Thumb rule क्या है, क्या याद रखना है? जब आपने did use कर लिया तो वर्ब की सेकंड फॉर्म जो कि वेंट यहाँ पर थी वो नहीं आएगी, हमेशा base form of the verb आएगा डिड के साथ, ठीक है।
चलिए, she does not likes it, ये भी बोलते हैं, ये भी गलत है। यहाँ पे दिक्कत वही है, अगर बोलना है कि उसे ये पसंद है तो आप बोलेंगे she likes it, तो जब बोलना है उसे ये पसंद नहीं है तो आप बोलते हो she does not likes it. क्योंकि लाइक्स की आदत पड़ चुकी है तो आपको क्या करना है, आपको डज नॉट तो यूज करना है बट लाइक्स नहीं यूज करना, आपको यूज करना है like. She does not like it. तो यहाँ भी थंब रूल क्या है, जब आप डज यूज करोगे तब आप वर्ब में एस या ई एस नहीं लगा सकते, base form of the verb. So अगर डिड यूज किया या फिर डज यूज किया, आपको वर्ब कौन सी यूज करनी है, बेस फॉर्म वी वन, जिसमें कोई चेंजेस हम नहीं करते, ठीक है। I did talked to him, ये सेंटेंस अटपटा लग रहा है वैसे, ये सेंटेंस गलत है पहली बात, बट हम डिड क्यों यूज कर रहे हैं यहाँ पर, ये चीज़ भी समझ लेते हैं। वैसे तो हम पॉजिटिव सेंटेंसेस जब बनाते हैं ऐसे पास्ट इंडेफिनिट के, तो हम बोलते हैं आई टॉक्ड टू हिम, मैंने उससे बात की। लेकिन मैं यहाँ कह रही हूँ टॉक्ड गलत है, मैं यहाँ कह रही हूँ यहाँ पर होना चाहिए टॉक। सो डिड क्यों आ रहा है पॉजिटिव में, जब हम एम्फेसाइज करते हैं ना, जोर देकर बोलते हैं, तब हम यूज करते हैं इसे। मतलब मैंने उससे बात की, आप मान क्यों नहीं रहे, मैंने उससे बात की। Alright, so I did talk to him. यहाँ भी दिक्कत यही है कि डिड तो यूज करना सही है एम्फेसाइज करने के लिए, लेकिन डिड के साथ आप ईडी मत यूज करो ना, डिड के साथ base form of the verb. Clear guys? अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को हिट करें ताकि एक भी अपडेट आप मिस ना करें। वैसे डेली वीडियोज आती हैं, डेली देखा कीजिए, ठीक है। अब अगली गलती क्या है, she has been working since two hours, ये भी गलत है। यहाँ गलती क्या है, यहाँ पर गलती है ये सिंस। जब हम ड्यूरेशन का जिक्र करते हैं, ठीक है, ड्यूरेशन का जिक्र करते हैं तो हम फॉर का यूज करते हैं। Alright, so she has been working for two hours, वो दो घंटे से काम कर रही है। क्लियर? सो ड्यूरेशन में ये यूज करते हैं। एंड अगर हम पॉइंट इन टाइम का जिक्र करते हैं कि कोई क्रिया कब शुरू हुई, तब हम सिंस का यूज करते हैं। तो यहाँ देखिए, I have been knowing him since childhood, इसमें क्या गलती है, क्योंकि ये सेंटेंस भी गलत है। तो यहाँ पर सिंस चाइल्डहुड ठीक है, मतलब बचपन से। यहाँ कहना क्या चाह रहा है ये सेंटेंस जो है, इसमें आप क्या समझ पा रहे हैं, I have been knowing him since childhood मतलब मैं उसे बचपन से जानती हूँ, राइट। तो यहाँ दिक्कत क्या है, यहाँ दिक्कत है ये आप देख ही रहे हो, आप नोइंग नहीं बोल सकते, नो एक स्टेट वर्ब है, इसमें आप आईएनजी लगाकर नहीं यूज करेंगे, आपको बोलना है I have, I have known him, ना तो बिन आएगा ना तो नोइंग आएगा। I have known him since childhood. तो ये जो कंफ्यूजन uh, रहती है आपके मन में, सिंस और फॉर तो परफेक्ट कंटिन्यूस टेंसेस में यूज होता है, ऐसा नहीं है, परफेक्ट टेंसेस में भी होता है, परफेक्ट कंटिन्यूस टेंसेस में भी होता है। सो नो में ऐसे आप कभी मत बोलना आई एम नोइंग यू और I have been knowing you, right, I have known you, इस तरीके से बोलेंगे, ठीक है। The milk is tasting bad, ये सेंटेंस भी गलत है और इसमें गलती क्या है, इसमें गलती आप इस टेस्टिंग नहीं बोलेंगे। टेस्ट जो है ना बेस फॉर्म में ये होता है टी एस टी ई, ये जो टेस्ट है ये एक स्टेट वर्ब है, ऑल राइट, और यही टेस्ट एक एक्शन वर्ब भी है। अगर मैं दूध चख रही हूँ तब मैं टेस्टिंग बोल सकती हूँ, I am tasting the milk, लेकिन मैं कह रही हूँ कि दूध का स्वाद खराब आ रहा है तो यहाँ कोई एक्शन नहीं है, ऐसे में मुझे बोलना चाहिए द मिल्क टेस्ट्स बैड, ठीक है। तो जब हम स्टेट वर्ब्स यूज करते हैं, केवल स्टेट बताते हैं, स्थिति बताते हैं, तब हम आईएनजी नहीं लगाते, ठीक है। So the milk tastes bad, okay. We are living here since 2021, ये सेंटेंस भी गलत है। कहना ये चाह रहे हैं कि हम यहाँ 2021 से रह रहे हैं, तो हम यहाँ 2021 से रह रहे हैं में हम वी आर नहीं बोल सकते, क्योंकि ऐसे सेंटेंसेस में हम ये लगाते हैं we have been, all right, we have been living here since 2021, हम यहाँ 2021 से रह रहे हैं। आई एम 15 ईयर्स, ये भी गलत है। कहना क्या चाह रहे हैं, मैं 15 साल की हूँ, तो यहाँ पर साल के लिए ईयर्स यूज कर लिया, राइट। लेकिन दिक्कत क्या है कि आप सिर्फ ईयर्स नहीं यूज कर सकते। आप या तो बोलोगे I am 15 years old, okay, अगर ईयर्स यूज किया है तो ओल्ड यूज करना है, या फिर आप कुछ मत यूज करो, सिंपली बोलो आई एम 15, यहीं पर सेंटेंस एंड कर दो। ऑलराइट गाइज, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है और आप चाहते हैं कि आप ऐसी ही वीडियोस और पाएं, मतलब मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए और बनाऊं, तो कमेंट सेक्शन में लिखिए दिल मांगे मोर। Alright, I am going to home, ये सेंटेंस भी गलत है। क्या गलती है यहाँ पर, ये जो छोटा सा टू है ना, ये गलत है। वैसे तो हम गो टू और फिर उस प्लेस का नाम यूज करते हैं, बट होम जो है ना एक्सेप्शन है। आई एम गोइंग होम सही है, ठीक है। सो होम के साथ टू मत लगाइएगा। I came here for study English, ये भी गलत है। यहाँ क्या दिक्कत है, ये जो फॉर यूज कर लिया हमने, जब यहाँ स्टडी बोल रहे हैं तो यहाँ टू आएगा, ठीक है। I came here for study English, कहना ये चाह रहे हैं कि मैं यहाँ अंग्रेजी पढ़ने के लिए आया, ठीक है। तो के लिए की वजह से फॉर लग गया था, लेकिन हमें क्या ध्यान रखना है, अगर ये हमने base form of the verb use किया है तो हम यहाँ टू यूज करेंगे। अगर फॉर यूज करना है तो यहाँ आईएनजी लगा दो, I came here for studying English, okay. Return my money back, ये भी गलत है। इसमें क्या दिक्कत है, ये बैक, रिटर्न का मतलब होता है वापस देना, राइट। सो ऑलरेडी जब इसका मतलब है वापस देना तो हम बैक क्यों यूज कर रहे हैं, return my money, sentence complete, ठीक है। यहीं इसको एंड कर देते हैं, रिटर्न माई मनी, मेरे पैसे वापस दो। It is more colder today, ये भी गलत है। कहना ये चाह रहे हैं कि आज ज्यादा ठंड है, राइट। सो इसमें क्या दिक्कत है, आपने दो कंपैरेटिव डिग्रीज एक साथ यूज कर ली, सो मोर मत यूज करो। I sorry it is colder today, ठीक है, आज ज्यादा ठंड है तो कल की अपेक्षा ज्यादा है, कोल्डर ये खुद ही कंपेयर कर रहा है ना पहले से, मोर की जरूरत नहीं है। So it is colder. Okay, I gave to her my pen, ये सेंटेंस भी गलत है। I gave to her my pen, इसमें क्या दिक्कत है, यही ये टू, आपको क्या बोलना है, I gave her my pen. अच्छा, टू हम लगा सकते हैं इस सेंटेंस में, I gave her my pen, या फिर अगर आप बोलो I gave my pen to her, ठीक है। अगर आप जस्ट अ मोमेंट, अगर आप इसको पीछे रख दें तो ये सेंटेंस सही होगा, लेकिन जब आप इसको पहले यूज कर रहे हैं हर को, तो आपको टू नहीं लगाना। I gave her my pen और I gave my pen to her. Clear? Everybody were late, ये सेंटेंस भी गलत है। एवरीबडी मतलब सभी, तो दिक्कत क्या है? दिक्कत यही है कि भले ही इसका मतलब होता है सभी, लेकिन ये कंसिडर किया जाता है सिंगुलर, क्योंकि इसमें एवरी लगा है। अगर किसी भी वर्ड के साथ एवरी लगा हुआ है तो वो सिंगुलर कंसिडर किया जाएगा, तो आप वर्ड नहीं यूज कर सकते, ये इनकरेक्ट है। आप क्या बोलोगे? Everybody was late. Alright, everybody was late. I have done a mistake, ये सेंटेंस भी गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर हमने यूज कर लिया डन। हम हिंदी में तो बोलते हैं कि मुझसे गलती हो गई या मैंने गलती कर दी है, ठीक है। I have done a mistake, मुझसे एक गलती हो गई है या मैंने एक गलती कर दी है, बट करने के लिए हम डन नहीं यूज करेंगे, क्योंकि मिस्टेक के साथ जो सही कोलोकेशन जाता है वो है मेक। ऑलराइट, अब ये कोलोकेशन क्या है? कोलोकेशंस वो वर्ड्स होते हैं जो दूसरे वर्ड्स या फ्रेजेस के साथ जाते हैं और सही साउंड करते हैं। तो गलती करने की english होती है make a mistake, do a mistake नहीं होती। अगर आपको कंफ्यूजन है और आप सीखना चाहते हैं कोलोकेशंस, वैसे बता दूं कोलोकेशंस अगर आप सीखते हैं तो आप गलत english बोलेंगे ही नहीं। तो आप वीडियो देखिए मेरे, उसके लिए वहाँ आई बटन पर क्लिक कीजिए, आपको कोलोकेशंस भी डिटेल में समझ में आएगा और बहुत सारी चीज़ें आप नई सीखेंगे उसमें, ठीक है। शी नेवर लिसन्स मी, ये सेंटेंस भी गलत है, वो कभी भी नहीं सुनती मेरी बात, ठीक है, ये कहना चाह रहा है। शी नेवर लिसन्स मी, यहाँ दिक्कत क्या है? She never listens to me, तो यहाँ पर बात यह है कि लिसन टू समवन होता है और लिसन टू समथिंग होता है। आप कभी भी लिसन समथिंग या लिसन समवन नहीं यूज कर सकते, हमेशा टू यूज कीजिए। Now where I can buy milk, मैं मिल्क कहाँ से खरीद सकती हूँ? इसमें दिक्कत क्या है कि भाई ये क्वेश्चन है लेकिन क्वेश्चन स्ट्रक्चर सही से नहीं यूज हुआ। जब आप क्वेश्चन पूछते हैं तो हेल्पिंग वर्ब पहले आता है, सब्जेक्ट बाद में। So where can I buy milk, आप इस तरीके से बोलेंगे। This soup isn't enough hot, ये सूप पर्याप्त गर्म नहीं है। यहाँ दिक्कत क्या है, इनफ हॉट हम नहीं बोलते, this soup isn't hot enough, ठीक है। Warm enough, hot enough, cold enough, so enough इसके बाद जाता है। ऑलराइट, जो एडजेक्टिव आप यूज कर रहे हैं। I have seen Meera yesterday, कल मैं मीरा से मिली। तो यहाँ दिक्कत क्या है, आप यस्टरडे यूज कर रहे हो लेकिन हैव सीन यूज कर रहे हो, आपको क्या यूज करना है, आई सॉ, ठीक है। So one time action, past का वन टाइम एक्शन है तो आप पास्ट इनडेफिनिट का स्ट्रक्चर यूज करोगे और वो क्या कहता है कि second form of the verb use करो पॉजिटिव सेंटेंसेस में, ठीक है। सो यस्टरडे के साथ कभी भी हैव तो जाने वाला ही नहीं है। क्लियर? आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई। आप जल्दी से इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, आप करते रहे प्रैक्टिस। जय हिंद।